स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा आठ में विषय गणित का Grahkarya, जो कि दिनांक 22 सितंबर 2021 का है, जिसमें हम चतुर्भुज के प्रश्न करेंगे। प्रश्नावली 3.8 पर आधारित हैं। देखिए पहला प्रश्न है, निम्न की आकृति में x का मान ज्ञात करें। देखिए सॉल्यूशन देखते हैं। हमें x ज्ञात करना है, यहाँ पे हमें 90 डिग्री का कोण दिखाया गया है, तो अंदर वाला भी कितना हो जाएगा 90 डिग्री। हमें पता है सभी कोणों का योग चतुर्भुज में कितना होता है 360 डिग्री। तो x प्लस अस्सी प्लस पचास प्लस नब्बे बराबर तीन सौ साठ, तो तीन सौ साठ और ये कितने हो जाएंगे जोड़ने पर 220। तो x बराबर क्या हो जाएगा 360 माइनस दो सौ बीस, तो x बराबर आ जाएगा 140। ये x का मान क्या आ जाएगा 140। अगला प्रश्न देखिए, उपरोक्त आकृति किस प्रकार का बहुभुज है? हमने कल भी देखा था, इस प्रकार का बहुभुज क्या कहलाता है, अवतल बहुभुज कहलाता है। अगला प्रश्न देखिए, नौ भुजाओं वाले बहुभुज के कोणों का योग ज्ञात कीजिए। नौ भुजाओं वाले कोणों का योग कितना हो जाएगा, हमें पता है सूत्र दो N minus two N minus दो गुना एक सौ अस्सी। एन पता है क्या होती हैं, जो भुजाएं होती हैं, तो एन की जगह नौ रख देंगे, नौ माइनस दो गुना एक सौ अस्सी, तो सात बाई सात गुना एक सौ अस्सी कितना हो जाएगा बारह सौ साठ डिग्री। तो नौ भुजाओं वाले बहुभुज के कोणों का योग कितना हो जाएगा बारह सौ साठ डिग्री। अगला देखिए, हमें विकर्ण निकालने हैं। एक सम पंचभुज है, उसके कितने विकर्ण होंगे? विकर्णों का सूत्र होता है, हमें पता है, विकर्ण बराबर होता है एन ब्रैकेट में एन माइनस तीन बट्टे दो। एन क्या है यहाँ पे, जितनी भुजाएं हैं, पंचभुज की भुजाएं होती है पाँच, तो पाँच, पाँच माइनस तीन बट्टे दो, तो पाँच माइनस तीन कितना हो जाएगा दो, तो दो से दो कट जाएगा, पाँच बच जाएगा, मतलब कि पाँच विकर्ण होंगे। अगला देखिए, एक अवतल चतुर्भुज के कोणों के मापों का योग फल ज्ञात कीजिए। अवतल चतुर्भुज बनाकर समझाना है। देखिए यह अवतल चतुर्भुज होता है, जैसे कि कोई कोण है उसमें एक कोना धसा हुआ होता है, तो इसमें हमें सारे कोणों का योग ज्ञात करना है अंदर वाले। आइए देखते हैं, त्रिभुज के तो हमने इसमें मार्किंग कर दी है, ये एक दो तीन चार पाँच और छः, इसमें क्या हो गए, दो त्रिभुज बन गए। तो त्रिभुज के हमें कोणों के योग का गुणधर्म प्रयोग करेंगे। दो त्रिभुज हैं, दोनों कितने हो जाएंगे 180 और 180। तो एंगल एक प्लस दो प्लस तीन प्लस ब्रैकेट में ये हो गया 180। अगला देखिए चार पाँच छः, तो 180 प्लस 180 कितना हो जाएगा 360। और सबको मिलाने पर क्या ज्ञात हो रहा है हमें ए बी सी डी, मतलब कि 360 डिग्री। इसका मतलब क्या हुआ, जो हमने अवतल चतुर्भुज के कोणों का माप कितना आएगा 360 डिग्री। तो बच्चों ये था हमारा आज का Grahkarya कक्षा आठ के लिए। जुड़े रहे चैनल से, धन्यवाद।